आज ही डाउटनेट आप डाउनलोड करें डाउटनेट पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया बस अपने Question की Photo खीचो उसे Crop करो और तुरंत वीडियो Solution पाओ डाउनलोड नाओ नमस्कार दोस्तों स्वागत आपका डाउटनेट में आज का हमारा प्रेशन है, इसमें हमें integration given है i is equal to integration from limit 0 to 1 of x log 1 plus 2x into dx हमें इसका integration find करना है अब इसको integrate करने के लिए हम इसमें substitution की मदद लेंगे क्योंकि हम log x का integration नहीं निकाल सकते log x का integral हमाई पास defined नहीं है तो हम इसमें हम substitution method की मदद लेंगे तो इसमें substitution method में जो सबसे complicated function होता है function का जो भी हमारा complicated part होता है उसको हम t से substitute करते है तो यहाँ पे अगर आप देखो तो complicated part हमारा है log 1 plus 2x तो इसको हम यहाँ पे t से substitute कर देंगे तो यह हो जाएगा log 1 plus 2x equals to t ठीक है? तो यहाँ से अगर हमें log हटाना है तो यह क्या आ जाएगा 1 plus 2x is equal to e की पावर t ठीक है? तो x की value यहाँ से कितनी आ जाएगी? x की value आ जाएगी हमारे पास यहाँ पे e की पावर t minus 1 divided by 2 तो यहाँ से हमारे पास x की यह value आ गई ठीक है? अब अगर हमें इसका differential निकालना है तो dx हमारे पास आ जाएगा e की पावर t by 2 dt और 1 by 2 का differentiation 0 हो जाएगा तो यह हमारे पास यह बचेगा अब हम इसको और इसको इन तीनों terms को हम इस integration में substitute अगर कर देंगे तो मैं यहीं पे लिख देता हूँ उसका यह integration हमारे बन जाएगा integration x x की जगा हम क्या लिखेंगे यहापे यहापे x की जगा हम लिखेंगे e की पावर t minus 1 by 2 e की पावर t minus 1 by 2 ठीक है log 1 plus 2x की जगा क्या लिखेंगे यहापे हम लिखेंगे t और dx की जगा क्या लिखेंगे हम dx की जगा लखेंगे e की पावर t by 2 into dt, ठीक है, और यहां पर यह हमारे पास integration t में convert होगा, और limits हमारे पास हैं पर क्या आएगी, यह जो limits हैं, यह हमारे पास दौनो x की values हैं, और यह integration हमारा dt में है, तो यहां पर हमारे पास t की values होनी चाहिए, अब t की values को उसमें convert करने के लि हम put कर देंगे, तो यह हमारे पास t की values आजाएगी, अगर at x is equal to 0, t की value कितनी हो जाएगी, t is equal to log 1 प्लस 2 इंटो 0, यह जागा 1 प्लस 0, log 1 क्या होता, log 1 हमारे पास होता 0, तो at x is equal to 0, t की value भी हमारे पास यहाँ पर 0 है, तो lower limit यहाँपर हमारे पास 0 आएगी, और at x is equal to 1, t की value कितनी आ जाएगी यह आ जाएगी हमारे पास log 1 प्लस 2 इन टो 1 तो 1 प्लस 2 यह आ जाएगा हमारे पास log 3 ठीक है तो यहाँ पर हमारे पास upper limit आ जाएगी t is equal to log 3 तो यह हमारे पास हमने यहाँ पे limit put कर ली यहाँ पर हमारे पास change limit put कर दी हमने अब indefinite integral की तरह हम यहाँ पर last में answer x से substitute ना करके सीधा हम यह वाली limits को put कर देंगे जो हमने यहाँ पर change कर रही है तो हमारा answer final answer आ जाएगा उससे ठीक है तो चलो शुरू करते हैं इसको तो इसको मैं integration को एक पर फिर से fair तरीके से लिख देता हूं नीचे हमारे पास integration क्या बन गया आप integration हमारा बन गया from limit 0 to log 3 अब यह t की टर्म्स में है यहाँ आएगा t into e की पावर t minus 1 by 2 into e की पावर t dt और नीचे यहाँ भी 2 आएगा इसको मैं multiply कर देता हूं इसको इन टर्म्स को अगर मैं multiply कर दूँगा तो यहाँ पर हमारे पास denominator में 2 into 2 4 आ गया तो 1 by 4 मैं इसको integration के बहार ले ले लेता हूं क्योंकि constant और मैं और यह आजाएगा integration 0 to log 3 यह आजाएगा हमारे पास t into e की पावर 2t minus t into e की पावर t यही आएगा जी हाँ यही आएगा बिलकुल into dt अब यहाँ पे हम integration by parts की मदद लेंगे integration by parts में हम कैसे integrate करते हैं इसमें हमारे पास ऐसा होता है जब भी हमारे पास 2 function square American यह हमारे पास algebraic function है यह हमारे पास exponential function है जब भी हमारे पास 2 function multiplication में होता है मैं general form आपको एक बार बता देता हूँ अगर हमारे पास first function और second function हमारे पास ऐसे multiplication में है dx या फिर इस case में dt है तो मैं dt से ही समझा देता हूँ तो इसका अगर हमें integration निकालना है तो यह हमारे पास क्या rule होता है यह होता है formula हमारे पास first function into integration of second function minus integration of differentiation of first function with respect to t into integration of second function dt और इसका पूरे का integration dt में ठीक है तो यह हमारे पास इसका result आएगा तो यह हम formula यह या फिर यह वाला method हम अगर हम यहाँ पर apply करेंगे यहाँ पर दो जगे हम apply करेंगे इस method को तो मैं इसको अलग-अलग integration में break कर देता हूं इसको मैं मान लेता हूं I1 इसको मैं मान लेता हूं I2 अब इन दौनों integration को अलग-अलग हम solve करेंगे और यहाँ पर हम put कर देंगे तो यहाँ पर I1 हमारे पास क्या है मैं बिल्कुल simple integration यहाँ पर मैं लिखूंगा i1 हमारे पास यहाँ पर है integration यहाँ पर मैं limits नहीं लगा रहा हूँ limits मैं finally इन दौनों को यहाँ पर put करने के बाद limits मैं यहाँ पर लगा दूँगा मैं अभी limits नहीं लगा रहा है अभी सिर्फ मैं integration करूँगा तो यहां पर हमारे पास first function क्या है? first function हमारे पास है आपर t second function हमारे पास है e की पावर 2t तो यह हमारे पास बन जाएगा t into e की पावर 2t का integration minus integration of differential of t into integration of e की पावर 2t dt और यह पूरे का dt हम इसका दो बार integration करेंगे ठीक है अब यह बन जाएगा हमारे पास t into e की पावर 2t और e की पावर 2t का integration होगा e की पावर 2t by 2 minus यह हो जाएगा हमारे पास dt, t का differentiation क्या हो जाएगा? t का differentiation बन हो जाएगा और e की पावर 2t का integration हमारे पास क्या हैगा? e की पावर 2t upon 2 into dt अब इसका हमें फिर से integration करना है तो यह आजाएगा हमारे पास t into e की पावर 2t upon 2 यह हो जाएगा 4 तो यह हमारे पास first integral का हमारे पास result आगया यहाँ यहाँ पर मैं constant term मैं add नहीं कर रहा हूं क्योंकि यह definite integral में है यहाँ पर आके अगर हम इसे put करेंगे तो constant term remove हो जाएगी limits put करने के बाद तो इसलिए मैं इसको अभी add नहीं कर रहा हूं ठीक है अब दूसरे part का हम integration करेंगे क्या है हमारे पास t into e की पावर t तो यह इसको मैं मान लेता हूं i2 integration of t into e की पावर t dt तो यहाँ पर हमारे पास t first function है e t हमारे पास second function है तो यह आएगा हमारे पास t into integration of e t dt minus integration of differential of t into integration of e की पावर t dt तो यह हमारे पास बन जाएगा t into e की पावर t minus t का differentiation 1 होता है और e की पावर t का integration क्या होगा e की पावर t उसका दुबारा integrate करेंगे यहाँ पे यहाँ पे तो यह आ गया e की पावर t उसका फिर से integration करेंगे तो यह भी हमारे पास e की पावर t ही रहेगा तो यह हमारे पास का answer i2 का हमारे पास integration आ गया अब i1 और i2 का integration हम दोनों निकाल चुके हैं तो हमें क्या put करना है? हमें put करना है यहाँ पर i1-i2 1 4th of i1-i2 तो यह हमाँ पास i में आ जाएगा तो यह आ जाएगा हमारे पास i is equal to 1 by 4 अब integration तो हमने करी दिया है और यह हमाँ पास आ जाएगा t into e e की पावर क्या है? 2t है e की पावर 2t by 2 minus e की पावर 2t by 4 और यह minus t into e t minus minus plus e की पावर t और limits यहाँ पर हमाँ पास क्या है? 0 to log 3 0 to log 3 अब यहाँ पर हम limits की value put कर देंगे और हम अपना answer पाएगे तो देखते हैं क्या आएगा answer हमारा? यह आएगा i is equal to 1 by 4 t की जगा यहाँ पर हम क्या पुट करेंगे? log 3 upper limit पुट करेंगे upper limit minus lower limit हम करते हैं ठीक है? into e की पावर 2 log 3 divided by 2 minus यह आएगा हमाँ पास e की पावर 2 log 3 divided by 4 plus sorry, plus यहाँ भी minus ही है यहाँ पर आएगा log 3 t की जगा log 3 और यहाँ पर lower limit मैंने पुट करना भूल गया था इस वाली term में अगर हम lower limit पुट करेंगे तो t यहाँ पर अगर हम lower limit पुट करेंगे तो t की value यहाँ पर क्या जाएगी? यहाँ पर t की value 0 है तो यह पूरा term जो है 0 बन जाएगा और यहाँ पर minus में term है upper limit अपने पुट करती lower limit यहाँ पर अगर हम पुट करेंगे तो minus minus plus हो जाएगा यह upper limit minus lower limit होती है तो यहाँ पर already negative sign है तो negative sign में अगर minus minus करेंगे तो यह प्लस हो जाएगा तो यह आजाएगा e की power 0 e की power 0 हमाँ पास क्या होगा वन ही होगा तो इसको मैं directly 1 लिख देता हूँ 1 by 4 यह आजाएगा हमारा ठीक है अब यहाँ पर यहाँ पर पुट करते हैं यहाँ पर क्या हैगा minus का log 3 log 3 into e की power log 3 e की power log 3 और यहाँ पर अगर हम lower limit पुट करेंगे तो minus minus यह भी प्लस होजाएगा और यहाँ पर यह lower limit हमाँ पस क्या हैगी यह t की value होगर हम यहाँ पर 0 पुट करेंगे तो पूरी term यह 0 बन जाएगी तो यहाँ पर यह 0 आ जाएगा और यहाँ पर e की power t में lower limit put करने के बाद यह values आएंगी अगर इसको further simplify करेंगे आगे तो यह हमारे पास आ जाएगा एक सेगे यह बन जाएगा i is equal to 1 by 4 यह log 3 है और e की पावर 2 log 3 को हम यहापे log की property यूज करके हम लिख सकते हैं इसको e की पावर log 3 का square तो यह एक तरीके से क्या बन जाएगा log 9 बन जाएगा e की पावर log 9 अब जब भी हमारे पास ऐसी कोई term होती है e की पावर अगर हमारे पास log कोई हमारे पास अंदर कोई भी function है सबोस कुछ भी है तो इसका direct result हमारे पास आजाएगा f x जो भी हमारे पास यहां पर term है यहां पर function है या फिर कोई भी constant term है जो भी है वो सिधा आजाएगा यहां पर क्या आजाएगा यहां जाएगा 3 square 3 square log 3 और 3 square को अगर हम चाहें तो 9 भी लिख सकते है 9 log 3 divided by 2 minus यहां पर भी same जोई चीज़ करेंगे यहां का 2 जो है इधर power में put कर देंगे तो यहां पर भी यह आजाएगा 9 by 4 यह आएगा और plus 1 by 4 minus अब यहां पर यह क्या आजाएगा e की पावर log 3 हो जाएगा e की पावर log 3 हो जाएगा तो यह आजाएगा minus 3 log 3 और e की पावर log 3 यह हमाँ बस क्या जाएगा यह आजाएगा plus 3 यहां पर 0 तो ही और minus 1 अब इसको simplify कर सकते हैं हम तो यह आजाएगा i is equal to इसका और इसका LCM में ले ले लेता हूँ पहले तो यह आजाएगा 9 log 3 minus 6 log 3 upon 2 यह क्या आजाएगा 9 by 4 minus 9 by 4 plus 1 by 4 यह आजाएगा minus का 8 by 4 और minus का 8 by 4 cancel out होके बचेगा 2 minus का 2 बचेगा यह इसको मैं ऐसे लिख देता हूँ इसको लिख देता हूँ इसको लिख देता हूँ प्लस का 2 तो यहाँ पर आप देखो तो 2 से 2 हमारा कट जाएगा ठीक है अब यह आजाएगा हमारे पास i is equal to 9 log 3 minus 6 log 3 यह हो जाएगा 3 log 3 3 log 3 divided by 2 into 4 तो यह क्या जाएगा 8 आजाएगा और इसको हम लिख सकते हैं 3 log 3 को हम लिख सकते हैं log 3 का cube यह फिर 3 log 3 से ऐसी छोड़ सकते हैं तो यह हमारे इसका final उत्तर आ गया धन्यवाद